Hello students, welcome back to Magnet Brains Hindi medium. मैं लाली वर्मा मैग्नेट ब्रेन्स के हिंदी मीडियम चैनल पर आप सभी स्टूडेंट्स का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ और साथ ही साथ ये आशा भी करती हूँ कि आप सभी स्वस्थ होंगे, खुश होंगे, प्रसन्न होंगे और अपना ध्यान भी बहुत अच्छे से रख रहे होंगे, क्योंकि आपको पता है ना, स्वस्थ शरीर में ही स्वस्थ मस्तिष्क का वास होता है। जब हेल्थ अच्छी रहेगी तो हम अपने सभी कार्यों को भली भांति कर सकते हैं और यदि हमारी हेल्थ ही हमारा साथ नहीं देंगी तो कितना भी कोई कुछ भी कह ले, हमारा किसी कार्य में मन नहीं लगता है। अब आप सोच रहे होंगे मैडम पीछे ये रील क्यों चल रही है? <laughs> बिल्कुल आपका प्रश्न जायज़ है। देखिए, आज जो पाठ मैं आपके लिए लेकर आई हूँ ना, वो आपकी पाठ्य पुस्तक स्पर्श भाग दो का पाठ है, गद्यखंड से पाठ चार। नाम है teesri kasam Ke Shilpkar Shailendra जी। जी हाँ, लिखा है प्रहलाद अग्रवाल जी ने, इस पाठ की रचना की है प्रहलाद अग्रवाल जी ने। और teesri kasam क्या? teesri kasam है एक फिल्म का नाम। सही सुन रहे हैं आप। आज हम यहाँ चर्चा करने वाले हैं एक बहुत ही पुरानी ऐसी मूवी या ऐसी फिल्म के बारे में जहां पर लोगों ने बहुत मेहनत की थी। जो भी वहां जो भी नायक रहा करते थे, राइटर्स रहा करते थे या लेखक, पटकथा लेखक रहा करते थे, वे मेहनत बहुत करते थे। बात हो रही है उन्नीस सौ सैंतालीस के लगभग, ठीक है, जब हमारा देश आज़ाद हुआ हुआ था उस समय की बात हो रही है। तो ये जो, क्योंकि उस टाइम इतना कंपटीशन नहीं था, लेकिन लोग नहीं खर्च करते थे पैसा कि क्यों जाएंगे हम पैसे देकर फिल्म देखने, क्यों देखें भाई, हमें नहीं करना पैसा, क्योंकि आय या इनकम कम थी। लोग सिर्फ और सिर्फ मनोरंजन यदि करना है तो हम यहीं अपने घर में ही नाच गा लेंगे, फिल्म देखने क्यों जाए, कुछ इस तरह की विचारधारा थी। तो जो संगीतकार रहा करते थे या जो फिल्म मेकर रहा करते थे, उनको कई संघर्षों का सामना करना पड़ता था, क्योंकि पैसे लगाना पड़ते थे। अब उसमें जो भी फिल्म बनती थी, आपको पता है ना, एक फिल्म को बनाने में कितने सारे लोगों का हाथ रहता है, जो कि दिखता हमें कौन है, इसमें हीरो कौन है, ये है हीरो कौन है, बच्चन साहब, हीरो कौन है, ऋतिक रोशन, शाहरुख खान जी, कोई भी। और एक बहुत अच्छी मूवी है शाहरुख खान जी की या सलमान खान जी या बच्चन साहब की या किसी की भी। अब इनके पीछे कौन कौन है उनके बारे में तो किसी को पता ही नहीं। कैमरामैन रहते हैं, उनके प्रति भी हमें थैंकफुल रहना चाहिए। सबसे पहले जो राइटर रहते हैं, पटकथा लेखन रह, लेखक रहते हैं, उनके बारे में कोई जानता तक नहीं कि किसने लिखी, कौन है, कोई नहीं जानता। हर एक को, फिल्मकार को तो पैसे देना पड़ते हैं ना, देना ही होता है, क्योंकि कोई क्यों कार्य के बदले में तो हमें चाहिए ना, अपनी इनकम तो चाहिए। तो जितनी भी लागत होती थी, अभी आप लागत सुनेंगे तो आपको हंसी आएगी कि इतनी कम, लेकिन उस समय ये पैसे भी बहुत ज्यादा माने जाते थे। अब यहाँ पर जो फिल्म है teesri kasam, जिसमें मुख्य भूमिका निभाई थी राज कपूर जी ने, ठीक है। अब उन्होंने कितने पैसे लिए होंगे, क्योंकि उस समय राज कपूर जी, मेरा नाम जोकर, याद कीजिए, मेरा नाम जोकर तो आपने फिल्म का नाम सुना होगा, राज कपूर जी के नाम से भी आप भली भांति परिचित होंगे। कपूर परिवार जो आज आधुनिक वर्तमान में चल रहा है वो उन्हीं की पीढ़ी है। तो उस समय राज कपूर जी बड़े शीर्ष पर थे, टॉप पर थे। तो क्या लगता है आपको उन्होंने इस फिल्म के हीरो, बतौर हीरो कितने पैसे लिए होंगे? अभी हम जानेंगे। ये सब सस्पेंस है, पढ़ते हैं और चलते हैं कहानी पर। और कहानी को, अर्थात ये teesri kasam की कहानी को पढ़ने से पहले हम चलेंगे प्रहलाद अग्रवाल जी के जीवन परिचय में। पुनः मैं आपका स्वागत करती हूँ और साथ ही साथ ये बताना भी चाहती हूँ कि मैग्नेट ब्रेन्स से आप जुड़ गए हैं तो एक और मैं खुशखबरी देना चाहूँगी कि मैग्नेट ब्रेन्स बन चुका है भारत का नंबर वन एक ऐसा प्लेटफॉर्म जो देता है हंड्रेड परसेंट फ्री एजुकेशन। तो बने रहिएगा हमारे साथ शुरू से अंत तक, ताकि बहुत अच्छे से आपको हर एक विषय की शिक्षा प्राप्त हो सके। और ना केवल यहाँ पर विषय की शिक्षा ही प्रदान की जाती है फ्री में, बल्कि सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के वीडियोज भी मिलते हैं फ्री में। सही सुना है आपने। तो आइए चलते हैं इस पाठ की तरफ। नाम है teesri kasam के शिल्पकार शैलेंद्र जी। और सबसे पहले हम देखते हैं, पढ़ते हैं प्रहलाद जी का जीवन परिचय। प्रहलाद अग्रवाल जी को सादर नमन करते हैं। आप देख सकते हैं बहुत ही सीनियर, और इस तरह से जो हमारे वरिष्ठ जन रहे हैं उन्होंने हमारे हिंदी साहित्य को बहुत ऊंचाइयों पर पहुंचाया है। आज इन्हीं की दुआओं से या इन्हीं की मेहनत से हमारी हिंदी ना केवल भारत में बल्कि विश्व भर में, सारी दुनिया में अपना झंडा फहरा रही है। पढ़ते हैं जीवन परिचय। इनका जन्म सन उन्नीस सौ सैंतालीस मध्य प्रदेश के जबलपुर शहर में हुआ। इन्होंने हिंदी से एमए की शिक्षा हासिल की। इन्हें किशोर वैसे ही हिंदी फिल्मों के इतिहास और फिल्मकारों के जीवन और अभिनय के बारे में विस्तार से जानने और उस पर चर्चा करने का शौक रहा है। कहते हैं ना कि जो हमारा इंटरेस्ट होता है तो उसमें हम बहुत अपना मन तन धन सब कुछ लगाने के लिए तैयार रहते हैं। ऐसा ही हुआ कुछ इनके साथ कि बचपन से ही इनका बड़ा आ, मतलब लगन थी, रुचि थी कि फिल्म देखना। जैसे आपको किसी को क्रिकेट खेलना है तो किसी को वीडियो गेम खेलना है, है ना, वीडियो गेम भी खेलते हैं आप। और किसी को पेंटिंग्स बनाना पसंद है तो किसी को बहुत सारे अपने अपनी हॉबीज़ रहती हैं और हम वो काम को बड़े अच्छे से लगन के साथ करते हैं। तो इनके साथ भी यही था कि इन्हें किशोर वैसे ही हिंदी फिल्मों के इतिहास, मतलब फिल्मों की जानकारी इनको रखना बड़ा अच्छा लगता था, सभी कब हुआ, कौन थे, क्या थे। तो इसलिए तो ये पाठ रचना किया उन्होंने, ना। अब क्या है, इन दिनों ये सतना के शासकीय स्वशासी स्नातकोत्तर महाविद्यालय में प्राध्यापन कर रहे हैं, प्रोफेसर हैं, है ना। और फिल्मों के विषय में बहुत कुछ लिख चुके हैं और आगे भी इसी क्षेत्र में लिखने को कृत संकल्प है। इनका यही है कि मैं जीवन भर फिल्मों से संबंधित जानकारी एकत्रित करके आप सभी तक पहुंचाता रहूंगा।
अब देखिए teesri kasam फिल्म। <laughs> अब आपको लगेगा हम पाठ पढ़ रहे हैं, मूवी देख रहे हैं मैडम। <laughs> आज देख लीजिए, मूवी देख लीजिए teesri kasam। अब आप सोच रहे हैं मैम ब्लैक एंड व्हाइट, जी हाँ बेटा, पहले कलरफुल नहीं आती थी, ब्लैक एंड व्हाइट फिल्म आना ही आलम आरा थी। यस, मुझे अभी याद आया कि सबसे पहली जो फिल्म थी शायद मूक फिल्म थी, उसमें आवाज नहीं थी। आलम आरा मूवी थी जो प्रथम थी, और उस मूक फिल्म को ही देखकर अचंभित हुए थे लोग कि कैसे लोग उस स्क्रीन पर दिखाई दे रहे हैं। अचंभित करने वाली कि ये कैसे कि यहाँ व्यक्ति बैठा है और वही व्यक्ति वहां है। धीरे धीरे जब डबल रोल होना शुरू हुए तब तो और मतलब सोचते थे कि ये कैसे कि एक व्यक्ति एक ही व्यक्ति से बात कर रहा है, ये तो असंभव है, कैसे हुआ, मतलब सब कुछ अचंभित करने वाला था। यही जो फिल्म आज हम देखने वाले हैं, अर्थात जो हम पाठ पढ़ने वाले हैं, वो teesri kasam फिल्म की ही बात हम करने वाले हैं, जिसमें राज कपूर जी हैं और ये शायद वहीदा रहमान जी हैं। तो यहाँ पर <laughs> हम देखेंगे कि ये जो फिल्म थी जिसमें राज कपूर जी ने प्रमुख मतलब भूमिका निभाई, एक मेन कैरेक्टर निभाया, तो आ, ये पार्ट हम पढ़ेंगे, लेकिन आपको बिल्कुल ऐसा लगने वाला है कि आप बिल्कुल स्क्रीन के सामने बैठे हैं और फिल्म यहाँ देखने वाले हैं। नई मूवीज देखी होंगी, बहुत वीडियोस गेम देखे होंगे, तो आज हम पुरानी फिल्में देख लेते हैं, ब्लैक एंड व्हाइट ही देख लेते हैं, क्योंकि हम जब वो पुराने लोग या प्राचीन जो भी हमारे दादा परदादा हैं वो हमारी नई नई बातों को समझते हैं, हमारे साथ हमारे जैसा बनने की कोशिश करते हैं, तो आइए आज थोड़ा सा हम उनकी बातों को जानते हैं ना, <laughs> थोड़ा सा हम ही इतिहास में चलते हैं। वो तो हमारे साथ वर्तमान में हमारे साथ कदम से कदम मिलाने का प्रयास कर रहे हैं, क्या हम उनके साथ नहीं जा सकते हैं? तो आज हमें चलना है थोड़ा सा पीछे और जानना है कि किस तरह की मूवीज बनती थी, किस तरह की मेहनत होती थी और फिर कितना मेहनताना लोगों को प्राप्त होता था। ऐसा नहीं है कि जो फिल्म बनी है उसको सफल ही होना है। आप जितनी लागत लगी है या जितना खर्च हुआ है, कभी-कभी तो ऐसा होता था कि फिल्म को खरीदने वाले नहीं मिलते थे। आपको पता है ना, फिल्म बनने के बाद यूं ही रिलीज नहीं हो जाती। आ, मुझसे ज़्यादा तो आपको पता है क्योंकि आप इस बारे में बड़े अपडेटेड हैं, I know. तो कितने लोगों को क्या-क्या करना पड़ता है। कभी-कभी तो जो फिल्म मेकर रहते हैं वो सिर धुनने लगते हैं कि अब हम क्या करें, अब तो हम दीवाले हो गए। दिवाली नहीं दीवाले हो गए, मतलब पूरी तरह से हमारे पैसे भी गए और अब फिल्म भी नहीं चल रही है। तो इस कारण से कभी-कभी लोग पागल भी हो जाते हैं, क्योंकि धन संपत्ति सब कुछ न्यौछावर करके वो फिल्म का निर्माण करते हैं और कोई खरीदार नहीं मिलता। शायद इस तरह का जो संघर्ष है वही जीवन को और आगे और कुछ सीखने की कला सिखाता है। कहते हैं ना कि लाइफ जो है हमें सबसे अच्छे लेसन्स देती है, समय सबसे अच्छा शिक्षक होता है, बशर्ते कि हमें सीखना आना चाहिए। तो ये जो फिल्म आज हम देखने वाले हैं, <laughs> मैं तो देखने वाले कहूंगी क्योंकि आपको अनुभव होगा कि हाँ हम वही हैं। चलिए चलते हैं कहानी की तरफ कि कौन-कौन इस फिल्म में शामिल थे। teesri kasam याद रखिएगा, आज हम कौन सी मूवी देखने वाले हैं? teesri kasam, जो कि राज कपूर जी इसमें मेन लीड रोल में है, ठीक है। इस पाठ में लेखक ने गीतकार शैलेंद्र और उनकी बनाई हुई पहली और आखिरी फिल्म, पहली और आखिरी फिल्म teesri kasam के बारे में बताया है। अब देखिए यहां पर बात हो रही है गीतकार शैलेंद्र जी। गीतकार तो थे ही और उन्होंने एक फिल्म बना दी, गायक थे वो, है ना, मतलब गीत संगीत जो कंपोजिट करते हैं वो थे। उन्होंने पहली फिल्म बना दी और उसी को आखिरी भी कहा है, शायद इसके बाद उन्होंने कोई फिल्म नहीं बनाई। क्यों नहीं बनाई जानते हैं। तीसरी फिल्म teesri kasam के बारे में बताया है। सन 1966 में राज कपूर द्वारा अभिनीत जो है कवि शैलेंद्र की teesri kasam फिल्म प्रदर्शित की गई। कब की गई? सन 1966 में। यह फिल्म नहीं बल्कि सेल्यूलाइट पर लिखी कविता थी। ओके, ये कविता थी जिसको उन्होंने फिल्म रूपी यहां पर सिनेमा में उतारने की कोशिश की। इसमें हिंदी साहित्य की अत्यंत मार्मिक कथा कृति को सेल्यूलाइट पर उतरा गया, उतारा गया। इस फिल्म को अनेक पुरस्कार मिले, जैसे राष्ट्रपति स्वर्ण पदक, वाह क्या बात है, बंगाल फिल्म जर्नलिस्ट एसोसिएशन द्वारा सर्वश्रेष्ठ फिल्म मतलब बेस्ट मूवी का भी अवार्ड मिला, मास्को फिल्म फेस्टिवल आदि में पुरस्कार भी मिला। शैलेंद्र ने इसमें अपनी संवेदनशीलता को अच्छी तरह से दिखाया था। राज कपूर ने भी अच्छा अभिनय किया था। वहीदा रहमान इसकी नायिका थी। राज कपूर ने इस फिल्म के लिए शैलेंद्र जी से सिर्फ, ओ my God, can't believe कि राज कपूर जी ने शैलेंद्र जी से इस फिल्म के लिए सिर्फ एक रुपया लिया था। हमें तो लगा था कि राज कपूर जी ने अच्छी धनराशि ली होगी, उस समय जो अच्छी धनराशि मानी जाती होगी, लेकिन शैलेंद्र जी से राज कपूर जी ने सिर्फ एक रुपया लिया था। और फिल्म के असफल होने की संभावना के बारे में भी बताया था। और उन्होंने ये भी कहा था जब फिल्म रिलीज होने से पहले कि ये फिल्म नहीं चलने वाली, इसलिए आप बिल्कुल निराश ना हो, मुझे कुछ मत दीजिए। तो उनके बहुत मनाने पर कि चलिए ठीक है, मुफ्त में ना सही, एक रुपए में कर लेते हैं, तो एक रुपए में उन्होंने इस फिल्म को साइन किया था, क्योंकि उन्हें कहीं ना कहीं लग रहा था कि इसकी कहानी में कोई दम नहीं है, ये नहीं चलने वाली। लेकिन उन्हें क्या पता था कि ये इतना कमाल कर जाएगी।
परंतु शैलेंद्र को धन से अधिक अपनी आत्मसंतुष्टि, सेल्फ सेटिस्फैक्शन अधिक प्रिय थी। फ़िल्म में जय किशन का संगीत था और उसके गाने पहले से ही लोकप्रिय हो चुके थे, परंतु फ़िल्म को खरीदने वाला कोई नहीं था। ओके, गाने तो बहुत फ़ेमस हुए, प्रसिद्ध हुए, लेकिन फ़िल्म को कोई खरीदने वाला ही नहीं था। फ़िल्म की संवेदना आसानी से समझ में आने वाली नहीं थी, क्योंकि जो उसके सीन थे, जो उसके इमोशंस थे, जो उसकी मतलब स्टोरी थी, वो आसानी से समझने वाली नहीं थी। इसलिए फ़िल्म का प्रचार कम हुआ और वह कब आई और गई पता ही नहीं चला। मतलब कब आई और गई, मतलब <laughs> कब रिलीज़ हुई और चली भी गई, किसी को पता नहीं चला। शैलेंद्र ने झूठे अभिजात्य को कभी नहीं अपनाया। श्री 420 के एक लोकप्रिय गाने में दसों दिशाएँ कहेंगी अपनी कहानियाँ को संगीतकार जय किशन के कहने पर नहीं बदला, क्योंकि वे दर्शकों की रुचि की आड़ में उन पर उथलेपन को नहीं थोपना चाहते थे। कभी-कभी ऐसा होता है कि कोई हमें सलाह देता है तो हमें लगता है यदि हमने इसकी सलाह मान ली तो पूरा का पूरा क्रेडिट उसको चला जाएगा, लेकिन कभी-कभी ये भी होता है कि नहीं, ये नहीं सोचना चाहिए। हो सकता है हमारे शुभ चिंतक हैं जो हमें सही सलाह दे रहे हैं, तो हमें सलाह माननी चाहिए। इस पाठ में लेखक ने गीतकार शैलेंद्र और उनके द्वारा निर्मित पहली और आखिरी फ़िल्म teesri kasam के बारे में बताया है। ठीक है, जब राज कपूर की फ़िल्म संगम सफल रही तो इसमें उनमें गहन आत्मविश्वास भर दिया, जिस कारण उन्होंने एक साथ चार फिल्में मेरा नाम जोकर, अजंता, मैं और मेरा दोस्त, सत्यम शिवम सुंदरम के निर्माण की घोषणा की। देखिए, जब राज कपूर की फ़िल्म संगम सफल रही, राज कपूर भी फ़िल्म बनाते थे और उनकी जो पहल फ़िल्म थी वो संगम फ़िल्म जो सफल रही, तो उनमें बहुत आत्मविश्वास हो गया। जब हमें सफलता मिल जाती है ना तो हमें और आत्मविश्वास आ जाता है कि यस, अब मैं कर सकता हूँ और मुझे अब करना चाहिए, तो मैं और भी कार्य करने के लिए अपने आप में उत्साहित हो जाता हूँ, सेल्फ मोटिवेट हो जाता हूँ, है ना। तो इस तरह से उनको लगा तो उन्होंने चार फिल्में जैसे मेरा नाम जोकर, अजंता, मैं और मेरा दोस्त, सत्यम शिवम सुंदरम के निर्माण की घोषणा कर दी कि ये फिल्म भी बनेंगी, क्योंकि उन्हें विश्वास था कि ये फिल्म भी बनेंगी और ये फिल्म भी हिट होंगी। और आपको पता है कि मेरा नाम जोकर या सत्यम शिवम सुंदरम, ईश्वर सत्य है, सत्य ही शिव है, शिव ही सुंदर है, सुना होगा आपने गीत, वो सत्यम शिवम सुंदरम। परंतु अब देखिए फिर परंतु आ गया, क्या हुआ? परंतु जब 1965 में उन्होंने मेरा नाम जोकर का निर्माण शुरू किया तो इसके एक भाग के निर्माण में छह वर्ष लग गए। ओ my God, सोचिए आप, फ़िल्म बनने में कितना समय लगा? छह वर्ष।
छह साल का समय और फिल्म बनती ही चली जा रही थी, और अभी तो कितना समय लगता है आपको पता है। इन छह वर्षों के बीच उनके द्वारा अभिनीत कई फिल्में प्रदर्शित हुई, रिलीज हुई, जिनमें सन 1966 में प्रदर्शित कवि शैलेंद्र की teesri kasam फिल्म भी शामिल है। इस फिल्म में हिंदी साहित्य की अत्यंत मार्मिक कथाकृति को सेल्यूलाइट पर पूरी सार्थकता से उतारा गया है। यह फिल्म नहीं बल्कि सेल्यूलाइट पर लिखी एक कविता थी। ठीक है, समझ में आया? इस फिल्म को राष्ट्रपति स्वर्ण पदक मिला। बंगाल फिल्म जर्नलिस्ट एसोसिएशन द्वारा सर्वश्रेष्ठ फिल्म और कई अन्य पुरस्कारों से सम्मानित किया गया। मास्को फिल्म फेस्टिवल में भी यह फिल्म पुरस्कृत हुई। इस फिल्म में शैलेंद्र ने अपनी संवेदनशीलता को अच्छी तरह से दिखाया और राज कपूर का अभिनय भी उतना ही अच्छा था जितना कि वे जाने जाते हैं कि वे उस समय के बहुत अच्छे कलाकार भी थे, लिखते भी थे, फिल्म भी बनाते थे और स्वयं हीरो भी रहते थे। इस फिल्म के लिए राज कपूर ने शैलेंद्र से केवल एक रुपया लिया। राज कपूर ने यह फिल्म बनने से पहले शैलेंद्र को फिल्म की असफलताओं से भी आगाह किया था, परंतु फिर भी शैलेंद्र जी ने यह फिल्म बनाई क्योंकि उनके लिए धन संपत्ति से अधिक महत्वपूर्ण अपनी आत्मसंतुष्टि थी कि देखेंगे यदि नहीं हिट हुई या सफल नहीं हुई तब भी हम झेल लेंगे, सह लेंगे, लेकिन मुझे पता है कि ये फिल्म चलेगी और मुझे इससे आत्मसंतुष्टि मिल रही है या सेल्फ सेटिस्फेक्शन प्राप्त है, तो मुझे तो ये बनानी है। महान फिल्म होने पर भी teesri kasam को प्रदर्शित करने के लिए बहुत मुश्किल से वितरक मिले। ठीक है, बावजूद इसके कि फिल्म में राज कपूर और वहीदा रहमान जैसे सितारे थे, शंकर जयकिशन का संगीत था। फिल्म के गाने पहले ही लोकप्रिय हो चुके थे। फिल्म में जो सॉन्ग थे वो बहुत हिट हो चुके थे फिल्म के रिलीज होने से पहले, लेकिन फिल्म को खरीदने वाला कोई भी नहीं था क्योंकि फिल्म की संवेदना आसानी से समझ में आने वाली नहीं थी। जो भी उसकी पटकथा थी या जो भी लिखा था, क्योंकि वो कविता निर्मित थी ना, कविता तो वैसे भी आसानी से समझ में नहीं आती, तो लोगों को आसानी से समझ में नहीं आती, इसलिए लोगों में दिलचस्पी कम थी, इसलिए फिल्म का प्रचार भी कम हुआ और यह कब आई और गई पता भी नहीं चला। शैलेंद्र 20 सालों तक, 20 सालों से इंडस्ट्री में थे और उन्हें वहां के तौर तरीके भी मालूम थे, परंतु वे इनमें उलझकर अपनी आदमियत नहीं खो सके थे। श्री 420 के एक लोकप्रिय दशों दिशाएं कहेंगी अपनी कहानियां पर संगीतकार जयकिशन ने आपत्ति करते हुए कहा था कि दर्शक चार दिशाएं तो समझ सकते हैं परंतु 10 नहीं। लोग टिप्पणियां देते हैं ना, कुछ आलोचक भी रहते हैं जो कहते हैं कि बना तो रहे हो, कर तो रहे हो, लेकिन कुछ खास नहीं है इसमें। तो कुछ लोगों को तो आत्मविश्वास एकदम डगमगा जाता है और वो अपने कार्य को छोड़कर एकदम बैठ जाते हैं। लेकिन कुछ लोग कहते हैं कि जो होगा देखा जाएगा, जब कदम आगे बढ़ाया है तो देख लेते हैं ना, सफल और असफल वो समय बताएगा या समय तय करेगा।
शैलेंद्र गीत बदलने को तैयार नहीं थे। उनका मानना था कि दर्शकों की रुचि के आड़ में हमें उन पर उथलेपन को नहीं थोपना चाहिए। देखा जाएगा, हम पहले ही ये कैसे डिसाइड कर सकते हैं कि उनको या किसी को फिल्म पसंद नहीं आएगी? कैसे हम ये जान लें कि लोगों को फिल्म पसंद नहीं आएगी? हो सकता है ऑडियंस को पसंद आ जाए। शैलेंद्र ने झूठे अभिजात को कभी नहीं अपनाया। वे एक शांत नदी के प्रवाह और समुद्र की गहराई लिए व्यक्ति थे। समुद्र की गहराई लिए एकदम शांत थे, एकदम से ना तो एक्साइटेड हो जाते थे ना ही क्रोधित, आराम से सोच विचार के कि देखा जाएगा, जब काम कर रहे हैं तो उसका परिणाम तो मिलेगा और परिणाम जो भी हो मुझे एक्सेप्ट होगा। teesri kasam फिल्म उन चुनिंदा फिल्मों में से है जिन्होंने साहित्य रचना से शत प्रतिशत न्याय किया है। अब देखिए उस फिल्म की बारी की कि वो फिल्म इतनी अच्छी थी, चुनिंदा सिलेक्टेड मूवीज में से थी जिन्होंने साहित्य रचना से शत प्रतिशत मतलब हंड्रेड परसेंट जस्टिस किया है। शैलेंद्र ने राज कपूर जैसे स्टार को हीरामन बना दिया और छींट की सस्ती साड़ी में लिपटी हीराबाई ने वहीदा रहमान की प्रसिद्ध ऊंचाइयों को बहुत पीछे छोड़ दिया था। यह फिल्म वास्तविक दुनिया का पूरा स्पर्श कराती है। इस फिल्म में दुख दुनिया का पूरा स्पर्श कराती है। इस फिल्म में दुख का सहज चित्रण किया गया है और बिल्कुल मतलब कि ऐसा लगता था फिल्म के समय कि ये जो भावनाएं हैं वो हूबहू हमारे अंदर की भावनाओं को निचोड़कर फिल्म में बांधकर रचा गया है। मुकेश की आवाज में शैलेंद्र का गीत सजन बा बैरी हो गए हमार, चिट्ठिया हो तो हर कोई बाँचे, भाग न बाँचे कोई, सजन बा बैरी हो गए हमार। मुकेश जी की आवाज में अद्वितीय बन गया वो सॉन्ग, वो गीत इतना प्रसिद्ध हुआ कि लोगों की जुबान पर सदियों तक रहा। अभिनय की दृष्टि से यह राज कपूर की जिंदगी की सबसे हसीन फिल्म है। अब सोचिए आप, सबसे हसीन मतलब सबसे सुंदर, जिसको राज कपूर जी ने क्या कहा था कि ये फिल्म सफल नहीं होगी, आ, मतलब इसमें सफलता नहीं मिलने वाली है आपको। वे इस फिल्म में मासूमियत की चरम उत्कर्ष को छूते हैं। इस फिल्म में एकदम इनोसेंट नजर आता है, इनोसेंस नजर आता है और मासूमियत मतलब, ठीक है, इतना अच्छा अभिनय किया है कि ये उनकी सबसे हसीन फिल्म लिखा है यहाँ पर कि राज कपूर जी की सबसे हसीन फिल्मों में से एक रही teesri kasam, जिसकी उम्मीद क्या जताई थी राज कपूर जी ने कि ये फिल्म नहीं चलने वाली और मुझे आपसे कुछ नहीं चाहिए क्योंकि बाद में आपको निराशा ही मिलेगी, ऐसा कुछ था। लेकिन ये जो हिट हुई है, सफल हुई, वो आप देख सकते हैं। teesri kasam में राज कपूर ने जो अभिनय किया है वो उन्होंने जागते रहो में भी नहीं किया है। जागते रहो भी राज कपूर जी की फिल्म है। तो यहाँ पर इस फिल्म के अभिनय की बात की जा रही है कि उनका जो अभिनय था वो एकदम ऊपर था, हाई लेवल का था। इस फिल्म में ऐसा लगता है मानो राज कपूर अभिनय नहीं कर रहा है, वह हीरामन ही बन गया है। जिस भी कैरेक्टर का रोल प्ले किया जाता है उस कैरेक्टर में अपने आप लीन हो जाना ही सबसे बड़ी एक सफलता होती है कलाकार की। अब मान लीजिए आप झांसी की रानी का कैरेक्टर अपना रहे हैं या कहीं आप स्कूल में हो या कहीं भी आप रोल प्ले कर रहे हैं, तो जब तक आप झांसी की रानी के बारे में संपूर्ण जानकारी प्राप्त ना कर लें, किस तरह से उनका रुतबा था, किस तरह से बोली वाणी थी, और जब ये आ जाता है तो आपके पास चाहे कोई पोशाकें हो ना हो, उन उस तरह दिखने वाली पोशाक हो ना हो, आप अपने डायलॉग्स और अपने एक्सप्रेशंस के माध्यम से बहुत कुछ कर सकते हैं। झांसी की रानी का उदाहरण मैंने इसलिए लिया क्योंकि मैंने अपने स्कूल में झांसी की रानी की भूमिका निभाई थी और उसमें काफी सराहना भी मिली थी। यहाँ पर यही बताया कि अभिनय जब किया गया राज कपूर जी के द्वारा तो ऐसा लग ही नहीं रहा था कि वो हीरामन नहीं है। हीरामन का प्ले किया था उन्होंने, मतलब भूमिका निभाई थी। राज कपूर के अभिनय जीवन का वह मुकाम है जब वह एशिया के सबसे बड़े शोमैन के रूप में स्थापित हो चुके थे। teesri kasam पटकथा मूल कहानी के लेखक फणीश्वरनाथ रेणु ने स्वयं लिखी थी। फणीश्वरनाथ रेणु जी का नाम आपने कक्षा नवमी में भी सुना होगा, कोर्स ए में था इनका चैप्टर। कहानी का हर अंश फिल्म में पूरी तरह स्पष्ट था। एक एक जो चैप्टर था या अंश जिसकी हम बात कर रहे हैं वो एकदम क्रिस्टल क्लियर था कि हाँ, जो वहां कहा गया है वो यहाँ दिखाया गया है। और जो भी रोल किए जा रहे थे वहीदा रहमान जी के द्वारा अभिनय किए जा रहे थे और राज कपूर जी के माध्यम से हूबहू लग ही नहीं रहा था कि कोई अभिनय चल रहा है, बल्कि ऐसा लग रहा था जैसे वास्तविक कहानी चल रही होगी। कैसी लगी आपको teesri kasam? <laughs> कैसा लगा आपको राज कपूर जी का अभिनय और वहीदा रहमान जी से मिलकर? आशा करती हूँ आपने थोड़ा सा इतिहास में जाकर आज एक ब्लैक एंड व्हाइट मूवी भी देखी और उसमें भी आपको इंटरेस्ट आया ही होगा। इसी तरह से तो बने रहिए हमारे साथ, क्योंकि आपको पता है ना, एक खुशखबरी सुनाना चाहती हूँ आपको। मैग्नेट ब्रेन्स बन चुका है भारत का नंबर वन प्लेटफॉर्म जो आपको देता है हंड्रेड परसेंट फ्री एजुकेशन। और ना केवल यहाँ पर आपकी स्कूल शिक्षा के वीडियोज ही उपलब्ध करवाए जाते हैं, बल्कि सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के वीडियोज भी यहाँ पर मिलते हैं एकदम फ्री। बिल्कुल सही सुना है आपने। अब आप सोच रहे होंगे ऐसा थोड़ी होता है, सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के वीडियोज वो भी फ्री में, और फ्री में है और बेस्ट फैकल्टीज के साथ हैं। आप स्वयं देखेंगे और स्वयं जज करिएगा, क्योंकि आपसे अच्छा जज भला कौन होगा। आप स्वयं जजमेंट करेंगे कि हाँ, जो हमने कहा वो हमने किया। अब बात करते हैं विषय के आ, मतलब उसकी कि आप चाहे तो अपने विषय को सीबीएसई हिंदी मीडियम में भी देख सकते हैं और आप अपने विषय को सीबीएसई इंग्लिश मीडियम में भी देख सकते हैं। ये आप पर निर्भर करता है कि आप माध्यम कौन सा चुनना चाहते हैं। साथ ही साथ आप स्पोकन इंग्लिश के वीडियोस भी देखना देख सकते हैं फ्री में। सब कुछ फ्री में, twenty percent, thirty percent, fifty percent, ninety percent की बात नहीं है, हंड्रेड परसेंट फ्री।
प्रतियोगी परीक्षाओं में शामिल है जैसे NTSC, olympiad, IIT, JEE, NEET, UPSC, JAIIB, CAIIB, bank insurances, SSC, RRB, सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के वीडियोस आप जैसे स्टूडेंट्स के लिए एकदम फ्री हैं। मैग्नेट ब्रेन्स चाहता है कि आप सभी अपने अपने लक्ष्यों की ओर बढ़ें और आगे बढ़ते जाएं और ना केवल माता-पिता, विद्यालय, समाज का ही नाम रोशन करें, परंतु अपितु संपूर्ण भारत में विश्व का झंडा फहरा दें, सफलता का झंडा लहरा दें, और यही उम्मीद हम आपसे करते हैं। तो यहाँ पर आपको जिस भी विषय का वीडियो देखना है उस वीडियो पर क्लिक कीजिएगा, प्लेलिस्ट पर जाइएगा। जैसे आपको हिंदी का देखना है तो हिंदी पर जाएंगे तो प्लेलिस्ट में आपको बहुत अच्छे से सभी अरेंज्ड दिखाई देंगे कि आपको क्या देखना है, सब कुछ एकदम एकदम सीरियल वाइज। क्या आप देखना चाहते हैं सीबीएसई या एनसीईआरटी पर आधारित संपूर्ण पाठ्यक्रम, या आप देखना चाहते हैं संपूर्ण विषय का विवरण, या आपको देखना है एनसीईआरटी का जो पाठ है उनका सारांश, या फिर आपको एनसीईआरटी सॉल्यूशंस देखना है, बहुविकल्पीय प्रश्न देखना है। काश कि एक ही वीडियो में कंप्लीट चैप्टर रिवीजन मिलता तो आपके काश का भी यहाँ समाधान है। जी हाँ, आप कंप्लीट चैप्टर रिवीजन भी यहाँ देख सकते हैं, ठीक है। और जो भी देखना है जस्ट आप उस पर क्लिक कीजिएगा, आपके सामने वो वीडियो जाएगा। मान लीजिए आपको देखना है पाठ्यक्रम, पाठ्यक्रम पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो पाठ्यक्रम जो आपकी हिंदी का पाठ्यक्रम है उसका वीडियो आपके सामने आ जाएगा। कौन कौन सी बुक्स हैं, कोर्स ए की मैं बात करूं तो क्षितिज और कृतिका भाग दो, क्योंकि भाग एक हमने नाइन्थ में पढ़ा था। कोर्स बी की यदि मैं बात करूं तो स्पर्श और संचयन। अब ये एक मेन पुस्तक, एक पूरक पाठ्य पुस्तिका, नाम समान है लेकिन पाठ उसमें अलग अलग हैं, कवि हैं, अलग लेखक हैं। हर एक पाठ का जो इंट्रोडक्शन है, मतलब जो चैप्टर जो शीर्षक है उसका इंट्रोडक्शन भी दिया गया है इसमें। आपके मस्तिष्क में जितने भी सवाल उठ रहे हैं ना, हर एक सवाल का जवाब मिलेगा आपको इस वीडियो में। तो ध्यानपूर्वक देखिएगा वीडियो और फिर बिल्कुल कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि हाँ हमने जो कहा वही हमने किया, क्योंकि हमारी कथनी और करनी होती है एक समान, हम जो कहते हैं वही हम करते हैं, ठीक है। तो यहां पर जब आप वीडियो देख लेंगे तो आपको बिल्कुल समझ में आ जाएगा। और इसके बाद भी मैं कहती हूं, यदि आपको वहां कुछ डाउट हो तो बिल्कुल निसंकोच कमेंट बॉक्स में जरूर अपने अपने डाउट्स लिखिएगा, हम उसका प्रत्युत्तर देंगे। अब वीडियो आएगा आपको पसंद, बिल्कुल आएगा, तो उसको लाइक कीजिएगा, लाइक करना है, सब्सक्राइब करना है और शेयर करना नहीं भूलना है, क्योंकि लाइक से अच्छा है ना, क्योंकि पसंद आपको आया है और आपको आएगा ही, ये हम गारंटी देते हैं आपको। सब्सक्राइब करना है ताकि आपको नए नए वीडियोस की जानकारी प्राप्त हो सके। शेयर करना नहीं भूलना है, मुझे पता है आपके बहुत ज्यादा कॉन्टैक्ट्स हैं, तो जिस तरह का लाभ आप ले रहे हैं आपके और भी परिचित हों वो भी इसका लाभ उठा सकें। मैग्नेट ब्रेन्स पर बने रहिए, क्योंकि छठवीं से बारहवीं तक की ऑनलाइन एजुकेशन मिलती है यहाँ पर फ्री। मिलते हैं Next Video में, स्वस्थ रहिए, खुश रहिए, बाय बाय, thank you.